दोस्तों रेडमी जल्द ही लॉन्च करने वाला है इंडिया में अपने Redmi 10 Prime Plus 5G smartphone को। ये वाला स्मार्टफोन एक बजट फ्रेंडली 5G smartphone होने वाला है। कहा जा रहा है कि इंडिया का चीपेस्ट 5G smartphone हो सकता है स्मार्टफोन। एंड ये स्मार्टफोन रीब्रांडेड वेरिएंट होने वाला है Redmi Note 11e smartphone का, जो कि काफ़ी दिनों पहले लॉन्च हुआ था चाइना में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस स्मार्टफोन के Indian Price, इस Specifications एंड इस स्मार्टफोन की Indian Launch Date के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिजाइन की तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखने वाला है Redmi 10 Prime Plus 5G smartphone। यहाँ पे आपको बैक साइड में टॉप लेफ्ट में कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको दो कैमरा की हाउसिंग देखने को मिलेगी। एलईडी फ्लैश यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, नीचे की साइड में यहाँ पे आपको रेडमी की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। बात करें फ्रंट साइड की तो यहाँ पर आपको फ्रंट साइड में वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में डिस्प्ले देखने को मिलेगा। काफी अच्छे से यहाँ पे आपको बेजल्स देखने को मिलेंगे एंड यहाँ पे आपको चिन भी काफी बड़ी देखने को मिलेगी। तो डिजाइन वाइज काफी अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है। मेरे को डिजाइन काफी पसंद आया, आप लोगों को डिजाइन कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की तो दोस्तों काफी चीप स्मार्टफोन होने वाला है स्मार्टफोन। तो प्लास्टिक बिल्ड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, प्लास्टिक की बैक होगी एंड प्लास्टिक का फ्रेम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे आपको डिसेंट मिलने वाली है। बात करें इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले की तो यहाँ पे आपको 6.58 इंचेस का फुल एच डी प्लस वाला I P S L C D display देखने को मिलेगा। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, 401 ppi की पिक्सल डेंसिटी होगी एंड 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो डिस्प्ले भी काफी डिसेंट होने वाला है, एक बजट स्मार्टफोन होने वाला, तो उसी हिसाब से यहाँ पर आपको डिस्प्ले भी देखने को मिलेगा। डिस्प्ले के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में दिक्कत नहीं आएगी। बात करें कैमरास की तो यहाँ पे आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया होता तो काफी अच्छी बात होती, लेकिन यहाँ आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को नहीं मिलेगा। बात करें सेल्फीज की तो यहाँ पर आपको 5 मेगापिक्सल का वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा एंड सेल्फी कैमरा भी काफी डिसेंट है। तो ओवरऑल यहाँ पर आपको डिसेंट कैमरास इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेंगे। बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि एक 5G चिपसेट है, 7 nm आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। यहाँ पर आपको जीपीयू भी काफी अच्छा देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, गेमिंग आप थोड़ी सी कर पाएंगे and day to day use में भी यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको डिसेंट मिलने वाली है। Four G B slash six G B L P D D R four X RAM यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी and sixty four G B slash one twenty eight G B U F S two point two storage यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो रैम एंड स्टोरेज के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात करें बैटरी की तो यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी एंड 18 वॉट की चार्जिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। कहा जा रहा है कि इस स्मार्टफोन का जो इंडियन वेरिएंट होगा यहाँ पे आपको 22.5 वॉट की चार्जिंग देखने को मिलेगी, लेकिन ऐसा हो सकता है सिर्फ वो चार्जर हो, जो चार्जर बेसिकली आते हैं वो अट्ठारह वॉट के नहीं होते, वो बाईस पॉइंट फाइव वॉट के होते हैं, लेकिन जो चार्जिंग सपोर्ट होता है मोबाइल के अंदर वो अट्ठारह वॉट का होता है। तो अभी के लिए कंफर्म नहीं कि अट्ठारह वॉट की चार्जिंग होगी या फिर 22.5 की होगी, लेकिन चाइना में स्मार्टफोन 18 वॉट की चार्जिंग के साथ में लॉन्च हुआ है। तो बैटरी एंड चार्जिंग के मामले में भी यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो यहाँ पर आपको MIUI 13 out of the box देखने को मिलेगा, जो कि एंड्रॉइड 11 पर बेस्ड होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको एंड्रॉइड 12 देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पे। बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ पर आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिलेगा, डुअल 4G वोल्ट होगा, डुअल बैंड वाईफाई होगा, ब्लूटूथ 5.1 होगा, जीपीएस का सपोर्ट होगा। एंड दोस्तों ये रेडमी का स्मार्टफोन है तो यहाँ पे आपको आयर ब्लास्टर भी इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी के मामले में यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेंगे। बात करें सिक्योरिटी की तो यहाँ पे आपको फेस अनलॉक के साथ में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा। बात करें पोर्ट्स एंड बटन्स की तो यहाँ पे आपको three point five M headphone jack देखने को मिलेगा, USB type C charging port देखने को मिलेगा, पावर ऑन बटन होगा एंड दोस्तों वॉल्यूम रॉकर बटन भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बात करें इस स्मार्टफोन के कलर वेरिएंट्स की तो दोस्तों चाइना में स्मार्टफोन तीन कलर वेरिएंट्स में लॉन्च हुआ है, grey, silver and Atlantic blue colour में। एंड ये तीनों कलर वेरिएंट्स आपको इंडिया में भी देखने को मिल सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के Indian Price की तो दोस्तों लीक्स की माने तो ये स्मार्टफोन इंडिया का चीपेस्ट 5G smartphone होने वाला है। तो ये स्मार्टफोन आपको अंडर 15 के यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये से कम के प्राइस में देखने को मिलेगा। बेसिकली कहा जा रहा है कि स्मार्टफोन तेरह से चौदह हज़ार रुपये के प्राइस में इंडिया में लॉन्च हो सकता है, लेकिन अभी भी कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, सिर्फ लीक्स है। अगर ऐसा होता है तो क्या आप इस स्मार्टफोन को बाय करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। एंड दोस्तों बात करें इस स्मार्टफोन की Indian Launch Date की तो दोस्तों ये स्मार्टफोन BIS पर सर्टिफाइड हो चुका है, यानी ये स्मार्टफोन काफ़ी जल्दी ही इंडिया में लॉन्च होने वाला है। बेसिकली ये स्मार्टफोन कहा जा रहा है कि अप्रैल के महीने में इंडिया में लॉन्च होगा। या दोस्तों अप्रैल एंड तक ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, यही तो कुछ बात है जो मैं आपको Redmi 10 Prime Plus 5G smartphone यानी कि इंडिया के चीपेस्ट 5G smartphone के बारे में बताना चाहता था। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।